Hello everyone, this is Arun और स्वागत है आपका इस video सीरीज में जिसमें हम Limits and Derivatives पर बात कर रहे हैं। तो लास्ट video में हमने एक्सरसाइज 13.1 शुरू की थी, तो उसमें हमने क्वेश्चन नंबर 1 टू 5 देखे थे जो बहुत ही आपकी ईजी थे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 6 मैंने अभी स्किप कराया, एक साथ कराऊंगा मैं क्वेश्चन नंबर टेंथ के साथ उसे, और उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन्थ और एट्थ देखा। तो उसी के आग, अगले क्वेश्चन हम इस video में डिस्कस करेंगे। Okay, question number ninth, ninth, eleventh और ट्वेल्थ और सिक्स्थ और टेंथ, ये पांच क्वेश्चन इस video में डिस्कस करते हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में आपको दिया limit x tends to zero a x plus b upon c x plus one, x tends to zero है। ओके, तो सिंपली अगर मैं एक्स की जगह जीरो यहाँ पे पुट करके देखूँ और डेनोमिनेटर को चेक करूँ, जीरो तो नहीं आ रहा, तो यहाँ पे आएगा c into zero plus one which is equal to one. तो डेनोमिनेटर जीरो नहीं आ रहा है और न्यूमरेटर भी जीरो नहीं आ रहा है। न्यूमरेटर में आएगा a into zero plus b which is equal to b, तो जीरो बाय जीरो नहीं आ रहा है, तो सिंपली हम सब्सटीट्यूट कर देंगे, तो इसका आंसर हो जाएगा a into zero plus b upon c into zero plus one. तो ये हो जाएगा zero plus b upon zero plus one which is equal to b upon one. तो ये आपका भी आ गया। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बच्चा कर लेगा इसे। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ के बाद क्वेश्चन नंबर टेंथ जो है वो आपको लास्ट में कराऊंगा, जो कि क्वेश्चन नंबर सिक्स के जैसा है, एक ही आइडेंटिटी पर बेस्ड है। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ बहुत ही बच्चों वाला क्वेश्चन है, कुछ नहीं दिया। Limit x tends to one a x square plus b x plus c upon c x square plus b x plus a, और यहाँ पे गिवन है आपका a plus b plus c आपका जीरो नहीं है, तो सिंपली आप इसमें सब्सटीट्यूट कर सकते हो, तो आपका आंसर हो जाएगा ए इंटू वन का square plus b into one plus c upon c into one का square plus b into one plus a. तो ये आपका इक्वल हो जाएगा a plus b plus c upon ये आपका इक्वल हो जाएगा c plus b plus a. और यहाँ पे गिवन है कि a plus b plus c आपका जीरो नहीं है, तो यहाँ पे हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ये आपका हो जाएगा simply a plus b plus c और a plus b plus c आपस में कट जाएंगे, तो फाइनल आंसर आएगा वन। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में आपको दिया है limit x tends to minus two. सबसे पहले एक्स की जगह माइनस टू इसमें डाल के देखते हैं। डेनोमीटर में, डेनोमीटर में जीरो आ रहा है, ठीक है, जीरो आ रहा है, और न्यूमरेटर में अगर रखें तो माइनस पर न्यूमरेटर में भी जीरो आ रहा है, तो ये जीरो बाय जीरो फॉर्म बना रहा है, ठीक है, जीरो बाय जीरो फॉर्म बना रहा है, तो कुछ तो इसका सॉल्यूशन होगा, है ना। तो जीरो बाय जीरो फॉर्म क्यों बना रहा है, जब हम x की जगह माइनस टू रख रहे हैं, है ना। तो x की जगह माइनस टू रखने पर जीरो बना रहा है, मतलब एक फैक्टर x प्लस टू होगा जो इसे जीरो बना रहा है। जीरो बनने का जो रीज़न है वो x प्लस टू की वजह से आया है, तो हम x प्लस टू को कैंसिल करेंगे, ऐसा इसे कुछ मॉडिफाई करते हैं। तो आपको गिवन है limit x tends to minus two one upon x plus one upon two upon x plus two. तो एक्स प्लस टू को कैंसिल करना है तो ऊपर मैं अगर एलसीएम लूँ तो ऊपर हो जाएगा two plus x upon two x, ठीक है, और नीचे आपका चल रहा है एक्स प्लस टू, ठीक है। तो ये जो टू एक्स है वो नीचे वाले के साथ चला जाएगा, तो ऊपर एक्स एक्स प्लस टू ऊपर ही है और ये टू एक्स इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो two x into x plus two, okay, ये आपका चल रहा है limit limit x tends to minus two. अब देखो मैंने क्या कहा था कि एक्स प्लस टू आपका फैक्टर जो कि जीरो बाय जीरो बना रहा है, इसको कैंसिल कर सकते हैं, एक्स प्लस टू ऊपर भी है, एक्स प्लस टू नीचे भी है, तो फाइनल अपना आंसर आएगा limit x tends to minus two, ये हो जाएगा one upon two x. Finally आप इसमें सब्सटीट्यूट कर सकते हो one upon two into minus two which is equal to one upon minus four, तो ये आपका हो जाएगा आंसर, आंसर हो जाएगा माइनस वन अपॉन फोर। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स जो कि आपका बहुत इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी पर बेस्ड है। आपने एक आइडेंटिटी थ्योरम नंबर टू थी शायद, जो थी limit x tends to a x की पावर एन माइनस ए की power n upon x minus a, ठीक है। मतलब अगर कोई लिमिट इस फॉर्म में दिया हो कि ऊपर x की पावर एन माइनस ए की पावर एन एन हो और नीचे x माइनस ए हो, सपोज ऊपर अगर x माइनस फाइव है तो नीचे भी x माइनस फाइव होना चाहिए, ऊपर अगर x माइनस सेवन है तो नीचे भी x माइनस सेवन, ऊपर अगर x माइनस ट्वेंटी फाइव है तो नीचे भी x माइनस ट्वेंटी फाइव होना चाहिए, है ना। और ऊपर जो न्यूमरेटर में उसमें पावर हो सकती है आपकी, जो आपकी x की पावर होगी वही आपकी a की पावर होगी। अगर इस फॉर्म में आपका क्वेश्चन दिया हो, यहाँ पे भी आपका a हो, यहाँ पे भी आपका a हो और यहाँ पे भी आपका a हो, तो इसका आंसर क्या होता है, जो आपकी पावर होती है n, उसका आप मल्टीप्लाई करोगे a की पावर n माइनस वन से, तो n इंटू ए की पावर n माइनस वन, ये आपके लिमिट का आंसर होगा, ठीक है। तो हम अब इसको चेक करते हैं क्या इस फॉर्मूले में ये फिट हो रहा है क्या। तो ये आपको गिवन है limit x tends to zero, okay, x plus one की पावर फाइव माइनस वन। देखो मैंने क्या कहा था कि ऊपर अगर x माइनस ए है तो नीचे भी x माइनस ए होना चाहिए, तो ऊपर x plus one minus one है तो आप बोलोगे नीचे भी x plus one minus one होना चाहिए, है ना। तो ये वन से माइनस वन से कट जाएगा, कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा हालांकि, लेकिन ये गलत है, हम ऐसा नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे अगर x माइनस ए है तो ये a होना चाहिए, ये भी a है तो यहाँ पे भी a होना चाहिए। अगर यहाँ पे a अगर अपना वन है, a अपना वन है तो यहाँ पे a अपना वन इधर नहीं आ रहा, तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम है। तो इसे कैसे मॉडिफाई करेंगे, देखिए। तो अब मैं क्या करूँगा, सब्सटीट्यूट कर सकते हैं अपन, ये x प्लस वन है ना, पुट एक्स प्लस वन को रख दो अपन, क्या रख दो, एक्स प्लस वन को वाई रख दो, ठीक है। तो वाई रख के देखते हैं यहाँ पे क्या होता है, लिमिट। ओके, अब देखो मैं एक्स को वाई में चेंज कर रहा हूँ, मतलब अभी ये एक्स की लिमिट थी, इसको मैं वाई की लिमिट में चेंज करूँगा, ठीक है। तो व्हेन जब x tends to zero है, ठीक है, तो y कितना होगा, जब x यहाँ पे ज़ीरो होगा तो y आपका वन को अप्रोच करेगा, तो y tends to one, ठीक है। तो जो जो x की लिमिट थी उसे मैंने y की लिमिट में लिमिट में कन्वर्ट कर दिया। तो limit x tends to zero पहले था, अब हो जाएगा limit y tends to zero. Okay, x plus one की पावर फाइव, एक्स प्लस वन की जगह y रखा है तो ये हो जाएगा y की power five minus one upon x plus one की जगह क्या है, y माइनस वन, या x की यहाँ पे x की जगह हो जाएगा y माइनस वन, क्योंकि x को मैंने x प्लस वन को अगर मैंने y रखा है तो x की वैल्यू होगी y माइनस वन, ये वन आपका इधर चला जाएगा। तो ये आपका क्वेश्चन बन गया। अब देखो क्या इस फॉर्म में ये क्या इस फॉर्म में ये मैच हो रहा है, ऊपर है x माइनस ए, ऊपर है y माइनस वन, नीचे भी है y माइनस यस, और ऊपर y की पावर n फाइव है और वन की पावर भी फाइव होना चाहिए, तो कोई दिक्कत नहीं है, वन की पावर कितनी भी हो वन ही होता है। तो अब यस ये फॉर्म हो गया, y टेंड्स टू वन है, सॉरी है। अब ये फॉर्म में मैच हो गया, तो इसका आंसर क्या होता है, एन इंटू ए की power n minus one, n आपकी पावर है तो पावर है आपकी फाइव इंटू ए आपका वन है, वन की पावर एन माइनस वन मतलब फाइव माइनस वन, तो आपका आंसर हो जाएगा five into one is equal to five, ये आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेंथ देखते हैं, ये भी इसी आइडेंटिटी पर बेस्ड है। तो आइडेंटिटी कहती है कि ऊपर अगर x की पावर n माइनस ए की पावर n है तो नीचे x माइनस ए होना चाहिए, ठीक है, और limit x tends to a होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ऊपर z की power one by three minus one है तो नीचे z माइनस वन होना था, लेकिन यहाँ पे z माइनस वन नहीं है। सिमिलरली z की power one upon six minus one यहाँ है, तो इसके नीचे भी z माइनस वन होना था। तो हम क्या करेंगे, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को z माइनस वन से डिवाइड कर देंगे, है ना। डिवाइडिंग यहाँ पे लिख देना, dividing numerator and denominator by z minus one, तो हमको क्या मिलेगा, limit z tends to one, ये हो जाएगा z की power one upon three minus one upon, इसको डिवाइड कर दो z माइनस वन से, अपॉन, और ये है z की power one upon six minus one और इसको डिवाइड कर दो z माइनस वन से। अब देखिए यहाँ पे आपको आ, ये देखो z की power one upon three minus one की पावर n, x की पावर n माइनस ए की पावर भी n होना चाहिए, लेकिन वन की पावर कुछ भी लगा वो वन ही आता है, तो हम वन में वन बाई थ्री यहाँ पे ऐड कर देते हैं और यहाँ पे वन अपॉन सिक्स ऐड कर देते हैं। अब देखिए ये पूरा मैच हो रहा है आपका, पूरा फॉर्मूला मैच हो रहा है। ये देखिए ऊपर वाला पार्ट है x की पावर n माइनस वन की power n upon x minus one, तो x यहाँ पे z है ना, z में लिमिट, तो ऊपर वाले का आंसर हो जाएगा n इंटू क्या होता है, इसका आंसर क्या होता था n इंटू ए की पावर n माइनस वन, तो यहाँ पे पावर n क्या है one by three, one by three into a की पावर मतलब वन की power one by three minus one, ये तो ऊपर वाले का पार्ट का है और नीचे वाले को भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। लिमिट डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगी, हमने देखा था ना लिमिट अगर आप f x upon g x में आप लगाते हो, है ना, एक्स टेंड्स टू जीरो, तो लिमिट ये इक्वल होता है आपका limit x tends to zero f x upon limit x tends to zero g of x, तो डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है। तो आप यहाँ पे एक स्टेप मैंने स्किप कर दिया, आप लिख देना लिमिट यहाँ पे भी है और लिमिट यहाँ पे भी है। अब इसको solve करेंगे तो इसका आंसर आएगा एन, एन आपका वन बाय सिक्स है इंटू वन की power one by six minus one, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा आंसर। वन की पावर कितनी भी वन ही रहता है तो ऊपर आएगा वन अपॉन थ्री और नीचे बचेगा वन अपॉन सिक्स, ये सिक्स आपका चला जाएगा ऊपर तो आंसर आ जाएगा सिक्स अपॉन थ्री जो कि इक्वल होगा टू के, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये समझ आया होगा। ये सिक्स और टेंथ क्वेश्चन बिल्कुल ध्यान से करना है, इस आइडेंटिटी पर बेस्ड हैं, किस तरह करते हैं। और बाकी जो इससे पहले हमने क्वेश्चन करे थे बहुत ही ईजी थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन से जो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कौन सा, थर्टीन क्वेश्चन से आपके ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी जो कि आपकी थ्योरम नंबर फाइव है उस पर बेस्ड क्वेश्चन करेंगे। तो जल्दी मिलते हैं अगली video में। Thank you.